नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपका बच्चा सुसु नहीं कर रहा है किसी भी रीज़न से, उसको काफ़ी समय हो गया है, उसकी जो यूरिन है वो पास नहीं हो रही है, तो आपको इमीडिएटली क्या करना है। क्योंकि देखिए दोस्तों, जो हमारे छोटे बच्चे होते हैं, जैसे कि जो न्यूबॉर्न बेबीज़ होते हैं, वो तो दिन में 24 घंटे में कम से कम 12 से 15 बार सुसु वगैरह करते हैं, बल्कि इससे ज़्यादा ही कर लेते हैं, क्योंकि उनका खाना ही इसी तरीके से डाइजेस्ट होता है। लेकिन अगर मान लीजिए आपका बच्चा छः महीने से बड़ा है या एक साल से बड़ा है और उसको जो है यूरिन जैसे हर दो दो तीन तीन घंटे में बच्चा करता है, इवन चार से पाँच घंटे में भी बच्चा अगर यूरिन पास करता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब अगर मान लीजिए आपके बच्चे को सुबह से लेकर शाम हो गई, बच्चा टॉयलेट गया ही नहीं है, उसकी यूरिन पास ही नहीं हुई, तो आपको क्या करना है इसके लिए? सिंपली आपका बच्चे को काफ़ी समय हो गया, काफ़ी घंटे बीत गए हैं और आपके बच्चे की यूरिन पास नहीं हो रही है, तो ये काफ़ी गंभीर प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों। इसको आप बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। हमेशा अपने बच्चों की सुसु पोटी वगैरह पे ध्यान दें कि वो कितनी देर में करता है, कब करी थी, कैसी करी है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो बच्चों की हेल्थ से रिलेटेड होती हैं। तो अगर आप एक न्यू मदर हैं तो मैं आपको बता दूं कि आपको अपने बच्चों की जो सुसु पोटी वगैरह है उस पर भी बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि आपको करना क्या है अगर आपका बच्चा जो है सुसु नहीं कर रहा है तो। इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, हींग लेनी है, जिस जो कि आपको किसी भी ब्रांड की हींग हो, हो उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो, लेकिन अच्छी क्वालिटी की हींग हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सिंपली आपको क्या करना है, एक कटोरी में आपको थोड़ी सी हींग ले लेनी है इस तरीके से। इस हींग को लगाना कैसे है और क्या करना है वो मैं आपको बता देती हूँ आगे, इसमें कैसे क्या मिलाना है। देखिए जो हींग है ये बहुत अच्छी है, इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है, दानेदार हींग है। तो आपको इस तरीके की हींग लेनी है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। आपको इस तरीके से हींग ले लेनी है। अब सिंपली आपको क्या करना है, इस हींग में आपको थोड़ा सा पानी ऐड करना है। थोड़ा सा कितना, ज़्यादा ऐड नहीं करना है, अपने हाथ से इस तरीके से डालिएगा, वन वन ड्रॉप करके इस तरीके से, ज़्यादा ऐड नहीं करना है, ठीक है। इसका एक पेस्ट बना लेना है, आपको इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। जब भी आपको लगे कि आपके बच्चे के पेट में किसी प्रकार की गैस की समस्या है या आपके बच्चे की यूरिन पास नहीं हो रही है, तो आपको इस पेस्ट को इस तरीके से बना लेना है। देखिए ये देखिए पेस्ट बन गया है। अब आप इसको जो है एक एक मिनट के लिए अगर छोड़ देंगे तो ये अच्छी तरीके से पेस्ट बन जाएगा, क्योंकि अभी ये अलग-अलग सा दिख रहा है थोड़ा, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके बच्चे आपको इमरजेंसी है तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको एक मिनट के लिए थोड़ा छोड़ दें, जिससे कि इसका जो है बिल्कुल स्मूथली पेस्ट बन जाएगा। अब आपको क्या करना है, जैसे कि मान लीजिए ये आपका बेबी है, तो आपको क्या करना है, बेबी की नाभि पर, ध्यान से सुनिएगा, बेबी के नाभि पर, ना कि नाभि के आसपास।
नाभि के आसपास तो लगाना ही लगाना है, इवन बेबी की नाभि पर भी, जो बेबी का बेली बटन होता है उस पर भी आपको इस तरीके से हींग लेकर के, इस तरीके से, इस तरीके से हींग लेकर के, इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा कि अगर आपका बच्चा छोटा है, बहुत छोटा है, उसकी जो ये नाभि है, जो नरा होता है वो निकला नहीं है बाहर अभी, तो आप इसको बिल्कुल भी मत अप्लाई कीजिए। ये बिल्कुल भी उस टाइम पे बच्चे के लिए सेफ़ नहीं। आपके बच्चे की जो नाभि का जो नरा वगैरह है वो निकल चुका है, वो पूरी अच्छी तरीके से सूख गई है, तभी आप इस रेमेडी को यूज़ करें। अगर आपके बच्चे के पेट में अभी भी नाभि में वो, वो चीज़ लगी हुई है तो आप इसको यूज़ ना करें। तो अब आपको क्या करना है, आपकी नाभि, बच्चे की नाभि बिल्कुल साफ़ है, अच्छी तरीके से ड्राई है, आपको बच्चे की नाभि में उसको भर देना है इस तरीके से। इस तरीके से बच्चे की नाभि में आपको भर देना है। मैं मैंने आपको बताया भर के इस तरीके से आपको भर देना है, निकालना नहीं है, मैंने इसलिए निकाला क्योंकि डॉल है। उसके बाद जो बची है वो आपको सिंपली बच्चे के चारों तरफ पेट पे, पूरे पेट पे, जैसे मान लीजिए पेट है, पूरे पेट पे आपको इस तरीके से जो है, इस तरीके से अप्लाई कर देना है बस, और उसको ढक देना है। इतना काम आपको करना है। और बच्चे को जो है तीन से चार घंटे के लिए छोड़ दीजिए। बच्चा जो है उसको यूरिन की अगर प्रॉब्लम है तो बच्चे की जो यूरिन पास हो जाएगी इजीली, और अगर उसके पेट में गैस वगैरह की भी प्रॉब्लम हो रही है तो वो भी इजीली पास हो जाएगी। एक बात का ध्यान रखिएगा कि अगर बच्चा तीन से चार घंटे के अंदर जो है सुसु नहीं करता है, वैसे तो बच्चा आधे घंटे के अंदर अंदर या ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे के अंदर सुसु कर देगा, अगर नहीं करता है तो आप बिल्कुल भी किसी भी चीज़ का वेट ना करें, किसी भी बात का भी विश्वास ना करें, आस पड़ोस की बातों को बिल्कुल ना सुनें, तुरंत अपने बच्चों को जो है हॉस्पिटल लेकर के जाएं, बच्चे को डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि ये जो समस्या है ये एक आप इसको घर पर सॉल्व नहीं कर सकते अगर कोई इंटरनल बच्चे को प्रॉब्लम हो रही है तो। हाँ, अगर नॉर्मल थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है तो आप जो है इस तरीके से घरेलू उपाय कर सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये video आपके लिए useful हो, आपको पसंद आया हो। अगर आप पसंद आया है तो प्लीज़ video को LIKE कीजिएगा, video को SHARE कीजिएगा अदर पेरेंट्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.